नमस्कार दोस्तों, टीवी सीरियल अनुपमा में रोज़ाना हमें कुछ न कुछ ऐसे देखने को मिल ही जाता है जिससे हम जुड़े रहते हैं। बीते एपिसोड में आपने यह देखा होगा कि वनराज अनुपमा के सामने दोस्ती का हाथ बढ़ाता है और उसके लिए फूल भी लेकर आता है, लेकिन अनुपमा दूर से ही राम राम करती है और कहते हैं कि आपकी दुश्मनी देख ली, अब तो दोस्ती भी देख लेते हैं। आज के एपिसोड में वनराज अनुज से मिलने के लिए जाने वाला है। आज के एपिसोड में आप यह देखेंगे कि बा और काव्या में झगड़ा होता है, क्योंकि बा उसे ताना मारती है कि वो मंदिर जा रही है अपने बेटे के लिए। बाबूजी कहते हैं कि वनराज अचानक से मुंबई गया है, मुझे नहीं लगता कि ये उसका कोई ऑफिस का काम है। तभी काव्या कहते हैं कि बाबूजी, सबको दिख रहा है कि वनराज अनुपमा के लिए मरा जा रहा है। पहले उसने अनुपमा की ज़िंदगी मेरे लिए बर्बाद की, लेकिन अब वह अनुपमा के लिए मेरी ज़िंदगी बर्बाद करने पर तुला हुआ है। बाबूजी को काव्या की बातों पर यकीन ही नहीं होता, लेकिन बा कहती हैं कि मौका भी तूने ही दिया है अनिरुद्ध के पास जाकर। तभी अनिरुद्ध भी वहां आ जाता है और बा उसे ताना देती है। दूसरी तरफ डिम्पी परेशान है, जिसे यह लग रहा है कि अनुपमा के आने से उसे साइडलाइन किया जा रहा है। समय डिम्पी को समझाने की कोशिश करता है और कहता है कि डांस एकेडमी मम्मी की है। डिम्पी अनुपमा से सीधा कहती है कि एकेडमी का नाम बदलना होगा कि क्योंकि अब आपके नाम से माता पिता बच्चों को नहीं भेजेंगे। यह बात सुनकर पाखी और किंजल भड़क जाती हैं और उसे खूब खरी खोटी सुनाती हैं, लेकिन तभी भी डिम्पी अपने एहसान गिराने लगती हैं। उसने डांस एकेडमी के लिए क्या क्या किया, लेकिन पाखी डिम्पी को खूब सुनाती है। उधर माया अनुज के सपनों में खोई है। तभी शॉपिंग सेंटर में अनुज अनुपमा के लिए साड़ी लेता है और वनराज वहां पहुंच जाता है और कहता है कि अनुपमा तुम्हारे बिना खुश है और अब वापस लौट कर मत आना। आने वाले कल के एपिसोड में आप यह देखेंगे कि अनुपमा डांस एकेडमी की चाबी समर को देंगी और वह वहां से चली जाएंगी। धन्यवाद। हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करना ना भूलें। हम आपको ऐसे ही नए अपडेट देते रहेंगे। धन्यवाद।